देखिए, आज का जो टॉपिक है वो finance है। finance मतलब कुंडली में जो सेकंड हाउस होता है वो वेल्थ का हाउस होता है। ठीक है, यदि हमको ये पता करना है कि हमारा वेल्थ कहाँ से आएगा, कैसा होगा, किस प्रकार का होगा, तो उसके लिए हमको सेकंड हाउस को एग्जामिन करना पड़ता है, क्योंकि सोर्स ऑफ वेल्थ या वेल्थ के बारे में या finance के बारे में हमें जो इन्फॉर्मेशन देने का काम करता है वो क्या करता है, सेकंड हाउस करता है। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो finance का टॉपिक जो है वो सेकंड हाउस से रिलेटेड है। ठीक है, चलिए देखिए, कभी भी कोई भी टॉपिक हो या कोई भी इवेंट हो तो उसमें मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि कुछ ऐसे नंबर होते हैं या कह सकते हैं कुछ ऐसे हाउसेस होते हैं जो उस इवेंट के लिए बहुत मेजर इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे हम शादी की बात करेंगे तो सेवन नंबर मेजर हो जाता है, बच्चे की बात करेंगे तो फाइव नंबर मेजर हो जाता है। अब यहाँ सिक्स और टेन नेगेशन के रूप में मेजर हो जाता है, यहाँ four number ten number negation के नाम पर मेजर हो जाता है। ठीक है, एजुकेशन पढ़ते तो आपने देखा होगा फोर एट टेन है ना, ये सारे नंबर क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, फाइव। ठीक है, तो उसी प्रकार से जब हम finance देखते हैं तो ऐसे कौन से नंबर हैं जो अपना मेजर रोल अदा करते हैं वो हमें हमेशा पता होना चाहिए। finance के लिए हमें सेकेंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड देखना है। किसको देखना है? सेकेंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड। तो हम देखते हैं कि सेकेंड हाउस का cuspal sublord in the star lord if signify two six eleven. ठीक है, ध्यान रखिए, जैसे मैरिज की बात करते हैं तो टू सेवन इलेवन ये सबसे इंपॉर्टेंट और मेजर नंबर होते हैं। उसी प्रकार से finance के लिए कहीं पर भी finance की बात होगी, पैसे की बात होगी, वहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले नंबर जो होते हैं वो टू सिक्स इलेवन होते हैं। ओके, टू सिक्स इलेवन जो है वो गेन को शो करते हैं। किसको शो करते हैं? गेन को, या इसी को हम कहेंगे कि finance को शो करते हैं। ठीक है, तो आपके दिमाग में ये याद आना चाहिए कि यदि कोई वेल्थ की बात कर रहा है, कोई पैसे की बात कर रहा है, कोई finance की बात कर रहा है, तो वहाँ सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले जो नंबर हैं वो है टू सिक्स इलेवन। ठीक है, देखिए, ये जो सेकंड हाउस है, ये आपका वेल्थ होता है। सेकंड हाउस जो होता है, वो आपका वेल्थ होता है। आपके जस्ट अपोजिट कौन होता है? पार्टनर होता है या ओपोनेंट होता है। कौन होता है? ओपोनेंट होता है। या आपका पार्टनर होता है, या आपका लाइफ पार्टनर होता है, या आपका बिज़नेस पार्टनर होता है, या आपके जस्ट सामने बैठा हुआ व्यक्ति होता है। ठीक है? तो जिस प्रकार से हमारे लिए हमारा वेल्थ हमारा नेक्स्ट हाउस है मतलब सेकंड हाउस है, उसी प्रकार से इसका भी वेल्थ क्या होगा? इसका नेक्स्ट हाउस होगा। मतलब ये कौन सा हाउस है? एर्थ हाउस। ठीक है? जिस प्रकार से हमारे लिए ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारा एक्सपेंडिचर है, खर्च है, एक्सपेंडिचर है, खर्च है। उसी प्रकार से ये जो ओपोनेंट बैठा है, इसका भी ट्वेल्थ हाउस कौन सा होगा? ये वाला house, Sixth house.
Six house.
ठीक है? तो ये क्या होगा? एक्सपेंडिचर होगा। किसके लिए? अपोनेंट के लिए। अब देखिए, ये टू नंबर तो आपका है, ये आपकी वेल्थ है, लेकिन ये जो सिक्स नंबर है वो सामने वाले का पैसा है, क्योंकि जब सामने वाला एक्सपेंडिचर करेगा, मतलब व्यय करेगा, मतलब एक्सपेंड करेगा मनी, तभी तो आपको मिलेगी। देखिए, पैसा ना तो पैदा किया जाता ना उगाया जाता है, वो क्या होता है? ट्रांसफर होता है, एक के पास से दूसरे, दूसरे के पास से तीसरे, तीसरे के पास से चौथे। उसके एवज में या तो हम कोई चीज देते हैं या सर्विस प्रोवाइड करते हैं, है ना। जैसे हमें टमाटर चाहिए तो हम गमले में टमाटर का बीज लगा देंगे तो मिट्टी में से टमाटर का पौधा आ जाएगा और टमाटर आ जाएगा। पैसे के साथ ऐसा नहीं है, है ना। हमको कुछ एक्सचेंज करना पड़ता है तब हमारे पास मनी आती है, मतलब मनी ट्रांसफर होती है। एक व्यक्ति खर्च करता है तो दूसरे व्यक्ति को मिलता है। उसी प्रकार से यह जब ओपोनेंट का ट्वेल्थ हाउस एक्टिव होगा तो वो पैसों को खर्च करेगा, वो आपके पास आएगा। तो इसीलिए यहाँ पर छह नंबर सिक्स्थ हाउस बहुत मेजर रोल अदा करता है, क्योंकि ये जो सिक्स नंबर है वो दूसरे का पैसा है, ये जो दो नंबर है वो आपका पैसा है। सिक्स नंबर दूसरे का पैसा कैसा है? क्योंकि आपके जस्ट सामने जो सेवेंथ हाउस है वो आपका अपोनेंट है और उसका ट्वेल्थ हाउस जो है वो आपका सिक्स्थ हाउस है। जब वो ट्वेल्थ हाउस को एक्टिवेट करेगा, मतलब पैसे को खर्च करेगा, तो वो पैसा आपके पास आएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप एक बिजनेसमैन है, ठीक है, या आपकी एक कपड़े की दुकान है। जब एक क्लाइंट आपकी दुकान में आएगा, सौ कपड़े देख के चला जाएगा, तो उसने कुछ नहीं किया, लेकिन उसने एक कपड़े को भी खरीद लिया, तो उस क्लाइंट ने अपने ट्वेल्थ हाउस को एक्टिवेट किया, इसीलिए उसने पैसे खर्च किए, और जैसे ही उसका ट्वेल्थ हाउस एक्टिवेट हुआ आपके पास वो पैसा आ गया। ठीक है, तो हम अपनी कुंडली से कैसे देखेंगे? तो जो सामने क्लाइंट बैठा है वो हमारा अपोनेंट है, और अपोनेंट का ट्वेल्थ हाउस एक्टिव होना मतलब ये जस्ट पहले वाला हाउस एक्टिव होना, मतलब सिक्स्थ हाउस एक्टिव होना।
तो यदि आपकी कुंडली की स्क्रिप्ट में छह नंबर आ रहा है मतलब आपको सामने वाले से पैसा मिल जाएगा। इसीलिए टू नंबर, सिक्स नंबर बहुत मेजर रोल अदा करते हैं। ठीक है, इलेवन नंबर आपको पता है, डिजायर है, इच्छा है, ठीक है, गेन है। इसीलिए finance के केस में या पैसे के केस में हमेशा याद रखें two six eleven is the major number. क्यों मेजर नंबर है वो मैंने आपको यहाँ पे डिटेल बता दी। कभी भी कोई भी इवेंट आता है तो उन इवेंट्स के लिए कुछ नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उन्हीं नंबर के बेसिस पे हम पूरी स्क्रिप्ट को रीड करते हैं। हमेशा ध्यान रखें कि स्टार लॉर्ड लेवल पे क्या आ रहा है, सब लॉर्ड लेवल पे क्या आ रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये चीज समझ लेनी है कि जब भी finance की या वेल्थ की बात होगी तो सबसे इंपॉर्टेंट नंबर होंगे टू सिक्स इलेवन। ठीक है, क्योंकि टू सिक्स इलेवन किस चीज को शो करते हैं? गेन को शो करते हैं। अब देखिए डेंजरस नंबर क्या है? फाइव एट ट्वेल्व, इन नंबरों को ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये डेंजर है, ये डेंजर है किसके लिए? वेल्थ के लिए, finance के लिए। ध्यान से देखिए, ये आप हैं, ये आपका ओपोनेंट है। ठीक है, आपके लिए गेन क्या है? सेकंड हाउस। आपके लिए गेन क्या है? सेकंड हाउस। तो इस व्यक्ति के लिए गेन क्या है? इसका सेकंड हाउस। तो ये कौन सा हाउस है?
एट्थ हाउस
ये। आपके लिए गेन कौन सा है? सिक्स्थ हाउस। तो इसका सिक्स कौन सा होगा? One two three four five six.
twelfth
ये कौन सा हाउस है? ये समझ में आ गया? ये दोनों नंबर समझ में आ गए कहाँ से आए हैं?
जी
अब देखिए आपके लिए गेन क्या है?
जी
Eleventh house.
इलेवन
इसके लिए भी इलेवेंथ होगा। One two three four five six seven eight nine ten eleven.
जी
ये कौन सा हाउस है?
इलेवन फिफ्थ हाउस
तो आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग आपकी वेल्थ के लिए, आपके finance के लिए यदि आपके स्क्रिप्ट में पांच आठ बारह है तो ये आपके लिए डेंजरस है और डिजास्टर। क्यों डेंजरस और डिजास्टर है? क्योंकि ये पैसे को दूसरे की तरफ जाने का शो कर रहा है, है ना। ये किसका है? पांच आठ बारह किसके नंबर है? अपोनेंट्स के हैं। मतलब आपके पास से वेल्थ निकल के दूसरे के सामने चली जाएगी। इसीलिए वेल्थ के मामले में टू सिक्स इलेवन आपका गेन है, फाइव एट ट्वेल्व आपके लिए लॉस है, पैसे का फंसना है या आपके पास finance का न आना है। इसलिए ये इन नंबरों की भूमिका को आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे तो आपको finance हमेशा दिमाग में सेट रहेगा। क्लियर है? ये छह नंबर समझ में आ गए आपके finance के लिए? Two six eleven five eight twelve हमेशा ध्यान रखें।
जी
ठीक है, ये आपके समझ में आ जाएगा तो finance आपको समझ में आ जाएगा।
ठीक है, अब देखते हैं कंडीशंस। यदि सेकंड हाउस का cuspal sublord in the star lord, arrow का मतलब है in the star lord, signifying two six eleven, best condition. ठीक है, मान लीजिए टू इलेवन दे रहा है, एट ट्वेल्व दे रहा है, अलग अलग नंबर दे रहा है, अब आप समझ सकते हैं क्या होगा। ठीक है, अब देखिए टू इलेवन दे रहा है, ये आपका वेल्थ है, ये आपकी डिजायर है। आप क्या करेंगे, अर्न भी करेंगे और सेव भी कर लेंगे। ठीक है, eight and twelve dangerous number क्या है, इसमें से एट और ट्वेल्व आ गया, नो सेव है ना, नो सेविंग, ओनली एक्सपेंस, जो पैसा रहेगा वो खर्च हो जाएगा आपका। ठीक है, किसी प्रकार की कोई सेविंग नहीं होगी और पैसा आपके पास टिकेगा ही नहीं। पाँच नंबर और आठ नंबर आ गया, आपका पैसा फंस जाएगा, इसको कहते हैं एनटेंगल्ड ऑफ मनी, आपका पैसा फंस जाएगा। ठीक है, कहीं पे भी इन्वेस्ट करेंगे वो जाके फंस जाएगा। ये आ गया, क्या होगा, नो मनी, पैसा मिलेगा ही नहीं। किसी को पैसा दे दिया तो वापस ही नहीं मिलेगा, कहीं पैसा इन्वेस्ट कर दिया तो वो पैसा आपका डूब जाएगा, क्योंकि ये पाँच आठ बारह जो है, फाइव एट ट्वेल्व, ये तो डिजास्टर है, finance के लिए डिजास्टर नंबर है फाइव एट ट्वेल्व। यदि किसी व्यक्ति का सेकंड हाउस का cuspal sublord five eight twelve दे दें तो आप उसको क्या कह सकते हैं, आप गरीबी का शिकार हो सकते हैं। किसका शिकार हो सकते हैं? पॉवर्टी। गरीबी को क्या कहते हैं ना, पॉवर्टी। क्यों? क्योंकि पैसा तो दूसरों के पास चला जाएगा ना आपका। ठीक है, आपकी वेल्थ की कंडीशन वर्स्ट हो जाएगी। तो पाँच आठ बारह बहुत ही खतरनाक होते हैं। ठीक है, क्लियर है? आठ नंबर मतलब पैसा पूरी तरीके से फंस जाना। आठ नंबर क्यों डेंजर है? क्योंकि आठ नंबर क्या है, अपोनेंट का सेकंड हाउस है। ठीक है, आपके लिए सबसे मेजर नंबर कौन सा है? टू नंबर। क्यों? क्योंकि आपका ये वेल्थ है, आपका बैंक बैलेंस है, आपके पास जो finance है, व्हाइट मनी। ठीक है, उसी प्रकार से ये एट नंबर अपोनेंट का है। मतलब यदि एट नंबर एक्टिव है आपकी कुंडली में तो ये मान के चलिए वो पैसा दूसरे के पास जाएगा, आपके पास नहीं रहेगा। अब बताओ आठ और बारह को कैसे यूटिलाइज करोगे? कोई बताना चाहेगा?
भाई डेंजर को यूटिलाइज करना ना।
सर ट्वेल्व को इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट करना है इन्वेस्टमेंट में।
हाँ, आठ और बारह को यूटिलाइज करना है तो क्या करेंगे? और कोई बताइए।
पार्टनरशिप में।
नंदन जी सही कह रहे हैं, और कोई बताइए।
सर फॉरेन में इन्वेस्ट कर सकते हैं जैसे फॉरेन स्टॉक्स में।
हम्म, ठीक है, नेहा मैडम को पहुंचा दीजिएगा, ठीक है।
<laughs>
<laughs> चलो देखो, पाँच नंबर, आठ नंबर, बारह नंबर, बारह, ये सब आपकी कुंडली के नंबर है, ध्यान रखना है ना। पाँच, फाइव, एट, ट्वेल्व क्या है आपकी कुंडली के नंबर है, तो यूटिलाइजेशन आपको ही करना पड़ेगा, है ना। बता ये दूसरे के लिए रहे हैं, लेकिन है तो आप ही की कुंडली के नंबर ना। क्लियर है? तो डेंजर मैंने आपके लिए बताया आठ नंबर है, है ना। अब देखिए ये है आठ नंबर, मतलब एर्थ हाउस है ये, ठीक है। ये आप हैं, ये क्या है आपका, या तो हस्बैंड होगा या तो आपकी वाइफ होगी। तो ये हस्बैंड और वाइफ के लिए उसके लाइफ पार्टनर का क्या है, वेल्थ है ना। तो यदि आप कोई वेल्थ का काम कर रहे हैं तो आपको ये सोच लेना है कि मेरी कुंडली आठ दिखा रही है, ठीक है, तो आपको सारा वेल्थ किसके नाम से रखना पड़ेगा, आपके लाइफ पार्टनर के नाम से,
जी। ओके।
ठीक है। तो ये आठ नंबर यूटिलाइज हो जाएगा, यही रेमेडी है, अंडरस्टैंड भाई। जैसे ये आठ नंबर ओपोनेंट के लिए वेल्थ था, तो ये आठ नंबर जो सेवेंथ हाउस है, जो आपका अपोनेंट है, वो आपका पति है या तो आपकी पत्नी है। बिजनेस आप करिए, लेकिन बैंक अकाउंट किसके नाम से खोल के रखेंगे आप, अपने लाइफ पार्टनर के, ठीक है। तो ये आप इस आठ नंबर को यूटिलाइज कर सकते हैं। बारह नंबर बहुत सिंपल है, ट्वेल्व नंबर, जो भी पैसा कमाए उसको बैंक में जमा करने की जगह कहाँ करते जाएँ, इन्वेस्ट करते जाएँ। मतलब आपने एक बिजनेस किया, उस पैसे को दूसरे बिजनेस में इन्वेस्ट कर लिया। अब अनिल अम-, अ, मुकेश अंबानी है, उसका ट्वेल्थ हाउस एक्टिव होगा सौ परसेंट। क्यों? क्योंकि वो ऐसा थोड़ी पैसा कमा के तिजोरी में रख रहा है और बैंक में रख रहा है, वो दूसरे बिजनेस में भी इन्वेस्ट कर रहा है ना।
हम्म, वो इन्वेस्ट कर
क्योंकि इन्वेस्ट नहीं करेगा तो पैसे से पैसा थोड़ी आएगा। पैसे से पैसा कब आता है? जब आप पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। तो आप क्या करें, पैसे को इन्वेस्ट करके रखें, ठीक है। क्योंकि हमेशा मैंने आपको दे-, हमेशा बताया ये सबसे खतरनाक नंबर है। कृष्णमूर्ति पद्धति में आठ और बारह जहाँ एक साथ आ जाए वहाँ पे क्या होता है, क्या होता है, डिजास्टर,
डिजास्टर।
डिजास्टर।
है ना। फिर ये अपनी क्या बोलते हैं, अ, हाउस सिग्निफिकेशन छोड़ दो इनकी कि ये आठ नंबर का हाउस क्या है, बारह नंबर का हाउस क्या है। एट एंड ट्वेल्व किसी भी स्क्रिप्ट में साथ आ जाए मतलब वो डिजास्टर है। finance में आ जाए, एजुकेशन में आ जाए, मैरिज में आ जाए, किसी में भी। ये बता रहे हैं कि जो प्रॉब्लम आपको आएगी वो डिजास्टर लेवल पे ले जाएगी आप।
एट और ट्वेल्व वैसे ही खतरनाक होते हैं, ठीक है। तो finance के हिसाब में आप उसको कैसे मैनेज कर सकते हैं, वो उसका सबसे बेस्ट तरीका है, आप अपने लाइफ पार्टनर के नाम पर करिए, ठीक है। कभी कभी आपने देखा हो ना, शादी के बाद किसी के घर में पैसे की आवक जावक बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? ये वाला हाउस एक्टिव हो जाता है उसका, ठीक है। मान लीजिए मिस्टर ए हैं, इनकी शादी हुई और मिस्टर बी इनके घर में आ गई, ठीक है। अब इनको प्रॉफिट है अपने हस्बैंड से, इनकी स्क्रिप्ट में आठ नंबर आ रहा है, किनकी स्क्रिप्ट में? मिस्टर वाइफ के। और ये जो वाइफ है ना तो नौकरी करती, कुछ नहीं करती है, इसके बाद बहुत बड़ा पद है, वो है हाउस वाइफ का, ठीक है, जो बेचारी घर के काम करती है, जिसकी कोई तनख्वाह नहीं मिलती, लेकिन स्क्रिप्ट दे रही है आठ नंबर, आठ नंबर दे रही है इसकी स्क्रिप्ट, मतलब इसको अपने पार्टनर से क्या होगा, फायदा होगा। तो वो पार्टनर तो उसका पति है, ठीक है। तो हो सकता है उसका पति उसको तनख्वाह लाके पूरी उसके हाथ में दे देता हो, इतना अच्छा पति उसको गलती से मिल गया, पूरी पेमेंट लाके वो उसके उसके हाथ में दे देगा, तो उसका आठ नंबर ऐसे यूटिलाइज हो, अंडरस्टैंड। तो जब ये ऐसा हो सकता है तो इसका अपोजिट भी हो सकता है। अब आप बिजनेस करना चाह रहे हैं, आपकी स्क्रिप्ट में आठ नंबर आ रहा है, तो वो आठ नंबर आपके लाइफ पार्टनर के प्रॉफिट को शो कर रहा है। तो भैया जो पूरा बिजनेस करना है या फीस लेना है या जो पैसे लेना है वो अपने वाइफ के नाम पे लीजिए, अकाउंट के नाम पे लीजिए, उसके नाम पे अकाउंट खोल लीजिए, तो वो आठ नंबर को यूटिलाइज करें। दूसरा, पैसा को इन्वेस्ट करके रखें, आपका पैसा बचा रहेगा, वरना चला जाएगा, ठीक है। तो किसी भी केस में उन नंबरों के यूटिलाइजेशन, उन नंबरों के सिग्निफिकेशन और उसका उस इवेंट के लिए मेजर रोल क्या है, उसको आप ध्यान में रखेंगे तो किसी भी स्क्रिप्ट को आप रीड कर सकते हैं, किसी भी नंबर की यूटिलाइजेशन को आप बता सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैंने आपको तीन नंबर बताए, two six eleven, five eight twelve. यदि आप इनके सिग्निफिकेशन को finance के प्रोस्पेक्ट में समझ जाएँगे तो आप उसकी किसी की भी स्क्रिप्ट को आसानी से पढ़ सकते हैं और उस स्क्रिप्ट के बेस पे आप उसको रेमेडी दे सकते हैं, ठीक है। क्योंकि वो नंबर आ रहे हैं, मतलब वो नंबर यूटिलाइज होंगे, या तो आप करिए या तो ऑटोमेटिक होंगे। तो ऑटोमेटिक कैसे होते हैं, आपकी डेस्टिनी पे डिपेंड करता है, ठीक है। जब कोई चीज ऑटोमेटिक होती है तो वो आपके प्रारब्ध के हिसाब से होती है, पिछले जन्म में क्या कर्म किए थे और उसका क्या फल आपको भाग्य के रूप में प्राप्त हो, उसके अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। यदि आपके पास कोई आ गया और किसी ने आपको सलाह दे दी ऐसा ऐसा करो, तो वो भी आपकी डेस्टिनी है, ठीक है। फिर यदि आप यूटिलाइज नहीं करते हैं तो फिर आप जो कर रहे हैं उसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार हैं, ठीक है। तो finance में ये नंबर जो है बहुत मेजर रोल अदा करते हैं। इन नंबरों के सिग्निफिकेशन को आप समझ जाएँगे तो किसी भी स्क्रिप्ट को आप आसानी से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं जाएगी। क्लियर हो गया यहाँ तक? किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए।
सर अगर फाइव नंबर आएगा तो जैसे कि बच्चों के नाम पे भी रख सकते हैं।
हाँ, फाइव नंबर आपका चाइल्ड है, फर्स्ट चाइल्ड।
अच्छा।
है ना? पाँच नंबर को आप अपनी कुंडली के हिसाब से कैसे, ये है ना पाँच नंबर, ठीक है। अब मान लीजिए बिजनेस कर रहे हैं आप और आपको आपका finance आठ नंबर दिखा रहा, तो आप फिफ्थ हाउस के सिग्निफिकेशन को यूज करिए। फिफ्थ हाउस का सिग्निफिकेशन या तो बच्चे के नाम से करिए, या बच्चों के खिलौने का काम करिए, या यहाँ पर एंटरटेनमेंट आता है, ठीक है। मान लीजिए आप दुकान खोलना चाह रहे हैं तो एंटरटेनमेंट से रिलेटेड वस्तु की दुकान खोल लीजिए, तो आपका पाँच नंबर यूटिलाइज हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हाउस के सिग्निफिकेशन आपको पता है तो आप रेमेडी अपने आप कर सकते हैं, उस सिग्निफिकेशन को यूज कर लीजिए, वो रेमेडी ऑटोमेटिक हो जाएगी। चूँकि ये डेंजरस नंबर है पाँच, आठ और बारह, इसीलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। यहाँ सबसे डेंजरस नंबर आठ नंबर है बारह से भी, क्योंकि देखो कोई भी हो, दुनिया का कोई भी व्यक्ति हो, पैसा कमाता तो वो इन्वेस्ट तो करता है, एक नॉर्मल सी बात है, ठीक है। ध्यान रखना, ये जो पैसा है वो बैंक है, है ना। बैंक में पैसा जमा करना it doesn't mean आपने इन्वेस्ट कर रखा है, क्योंकि इन्वेस्ट का हाउस ये है, ध्यान रखना, है ना, ये नहीं है, ठीक है। ये बैंक बैलेंस का है, ठीक है। आपके पास जो बैंक बैलेंस है वो सेकंड हाउस है, इसीलिए इसको वेल्थ कहा जाता है, जो आपके पास है। जो पैसा आपने इन्वेस्ट कर दिया वो पैसा आपके पास थोड़ी, वो तो किसी और के पास है जिसके पास आपने इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है। तो जो पैसा आपका है, आपके पास है, आपके बैंक में है, वो सेकंड हाउस है, वेल्थ है आपकी। चलिए और बताइए किसी को कोई क्वेश्चन?
सर ये टू फाइव इलेवन हुआ तो शेयर मार्केट में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं ना? पाँच वो इंडिकेट करते हैं ना?
हाँ हाँ हाँ, पाँच नंबर, हाँ पाँच नंबर जो होता है वो क्या होता है, स्पेक, क्या बोलते हैं उसको, स्पेक, स्पेकुलेशन होता है, हाँ।
स्टॉक पाँच। हाँ। स्पेकुलेशन स्पेकुलेशन। हाँ।
हाँ, स्पेकुलेशन से आपको बेनिफिट होगा, पाँच नंबर ये भी,
करेक्ट।
ठीक है।
अब हम्म, सर अब वो ओपोनेंट हम इन्वेस्ट करते हैं ना, मान लीजिए मेरा एट हिट हो रहा है, एट एंड ट्वेल्व है मेरे मेरे कुंडली में।
हम्म
अब क्या हम आपने बताया हमारे अपोने अपोनेंट कौन होता है, मेरे पार्टनर और कोई मेरा पेरेंट्स, उस बिजनेस पार्टनर।
हम्म हम्म। हाँ, बिजनेस पार्टनर भी हो सकता है, वाइफ भी हो सकती है।
हाँ, उनका आठ और बारह नहीं आना चाहिए ना?
किनका?
अपोनेंट का भी एट एंड ट्वेल्व हो तो वो कैसे इन्वेस्ट होगा मेरा?
नहीं नहीं नहीं, हाँ, आप क्या कहना चाह रहे हैं, मान लीजिए ये आपकी कुंडली है, ठीक है, आपकी स्क्रिप्ट में पाँच आठ बारह आ रहे हैं, तो आप Remedy के रूप में क्या कर रहे हैं, अपने लाइफ पार्टनर के नाम पे पैसा जमा कर रहे हैं,
अभी हाँ। करेक्ट. Correct correct. That's correct.
ठीक है। अब आप ये कहना चाहते हैं कि मैं अपने लाइफ पार्टनर की कुंडली के अ, अपनी कुंडली के हिसाब से लाइफ पार्टनर के उसमें पैसा जमा कर रहा हूँ, लेकिन लाइफ पार्टनर की कुंडली में भी पाँच आठ बारह आ रहा है, यही कहना चाहते हैं ना?
हाँ। हम्म। करेक्ट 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 है।
हाँ हाँ, तो वो तो लाइफ पार्टनर को रेमेडी करनी पड़ेगी, नहीं तो वो पैसा वो खर्च कर देगा,
उ- उस वक्त हाँ करेक्ट।
है ना।
वो वो मैं हाँ, वो मेरा finance अभी भी लास्ट में चला गया ना, तो मैं अपोनेंट का भी इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मगर उनका एट और ट्वेल्व है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ
सो
हाँ, उनका एक्टिव है तो उनका पैसा दूसरे के पास चला जाएगा।
दूसरे का पास चला जाए, करेक्ट।
हम्म, तो अब क्या कर सकते हैं, हम जॉइंट अकाउंट खोल सकते हैं।
हम्म हम्म।
है ना? अकाउंट should be joint, दोनों का आठ number हो गया ना वो।
Correct correct correct.
हम्म हम्म
Sir, if you go on escaping by finding these remedies, कर्म तो भुगतना ही पड़ेगा ना, वो, वो कैसे होगा?
हम्म। देखिए कर्म, देखिए देखिए मैंने अब भी आपको बताया।
एस्केप होता ही रह- रहेगा थ्रू बीइंग स्मार्टर देन।
हाँ देखिए, आप तो कितना भी स्मार्ट बन लीजिए, कितना भी कुछ कर लीजिए, आप तो देखिए, मैं एस्ट्रोलॉजर को हमेशा ये कहता हूँ, क्या कहता हूँ? डॉक्टर। एक डॉक्टर है जो बहुत ही फेमस है, उसने लाखों लोगों का इलाज किया हो। कितने लोगों का? लाखों। लेकिन उसके पास एक व्यक्ति ऐसा आएगा जिसका वो इलाज कर ही नहीं सकता। तो it doesn't mean कि इसका सारा ज्ञान फेल हो गया, क्योंकि इसने तो लाखों लोगों को ठीक करा है ना। लेकिन उसके सामने एक या दो व्यक्ति ऐसा आएँगे जिसके वो रोगों को भी समझ जाएगा और इलाज भी नहीं कर पाएगा। तो इसमें डॉक्टर की गलती नहीं है, वही है उसके प्रारब्ध कर्मा, जो आप कहना चाह रहे हैं ना अभी।
जी।
इसके प्रारब्ध कर्मा इस डॉक्टर को सक्सेस होने नहीं देंगे, क्योंकि ये लिखवा के लेके आया है कि तुम्हें ये भोगना है इसमें कलयुग में आके। अब ये डॉक्टर की गलती नहीं है, वैसे एस्ट्रोलॉजर की भी गलती नहीं है, लेकिन इस डॉक्टर की एक ड्यूटी है कि ये अपना काम करे, इसका ट्रीटमेंट करे, इसका इलाज करे। वैसे वैसे ही आपका एक एस्ट्रोलॉजर है, आपको सारी रेमेडी बताना है, उसको सारी चीजें बताना है। अब वो उसका प्रारब्ध डिसाइड करेगा या उसकी डेस्टिनी डिसाइड करेगी कि आपकी एडवाइस उसको काम कर रही है कि नहीं कर रही। Understand madam? Hello,
हाँ सर।
है ना? हमें दोनों हैंड सोचना है, दोनों हैंड सोचना है।
हाँ सर, हाँ सर।
क्या एक आपकी ड्यूटी, क्योंकि वो आपके पास आया है, आपकी ड्यूटी है उसको रेमेडी देना, उसको बताना।
हाँ सर।
अब उसका प्रारब्ध या उसका डेस्टिनी वो आपसे करे। कभी कभी होता है ना, हम बोलते हैं यार वो राइट हैंड से चले जाना, तो आदमी बोलेगा अरे मैं राइट हैंड से क्यों जाऊँ, उनकी क्यों बात मानूं, मैं लेफ्ट हैंड से जाता हूँ। पता चला लेफ्ट हैंड से जाएगा और एक्सीडेंट हो जाएगा। फिर उसको दिमाग में आएगा अरे यार मैडम ने कहा था लेफ्ट से जाना, मैं राइट से चला गया। कई लोग बाद में समझते हैं उस चीज को, लेकिन हमारा काम जो है वो सही चीज बताना, उसको सही एडवाइस देना, फिर तो उसकी डेस्टिनी ही उससे कराएगी, क्योंकि वो एस्ट्रोलॉजर के पास इसीलिए आया क्योंकि उसकी डेस्टिनी उसको लेके आई है। तभी तो कृष्णमूर्ति पद्धति में होरारी सिस्टम लाया गया है। होरारी सिस्टम क्या है? यही है, उनका मानना है कि ग्रह नक्षत्रों ने इसे यहाँ बैठाया है और ये उसके मुँह से एक नंबर निकलवाएँगे जिसके हिसाब से इसकी कुंडली बनेगी और सारा प्रेडिक्शन होगा। ठीक है, या तो उसको कोई भेजेगा आपके पास या स्वयं आ जाएगा, क्योंकि हर व्यक्ति एस्ट्रोलॉजर के पास नहीं जाता, हर व्यक्ति डॉक्टर के पास नहीं जाता। कई लोग देखना आप बीमार होते हैं खुद ही ठीक हो जाते हैं। अब कई कुंडली में एक और छह लेके बैठे हैं, तो वन नंबर सेल्फ हो गया, सिक्स नंबर डिजीज हो गई, वो तो ठीक नहीं होगा जब तक उसकी कुंडली में पाँच नंबर नहीं आएगा, नेगेशन ऑफ सिक्स। ठीक है, अब देखिए सोर्स कैसे पता करते हैं, सोर्स ऑफ finance, ठीक है। इन नंबरों को आप समझ जाएँगे, finance को आसानी से समझ जाएँगे। शेयर मार्केट के लिए फिफ्थ हाउस के कस्पल सब लॉर्ड को भी देखना आवश्यक है ना, केवल सेकंड हाउस के कस्पल सब लॉर्ड से आप शेयर मार्केट का अंदाजा नहीं लगा सकते, ठीक है। चलिए सोर्स, सोर्स के लिए मैंने आपको बताया क्या होगा, इसके प्लैनेट को देखना पड़ेगा। किसको देखना पड़ेगा? प्लैनेट को। आपको देखना पड़ेगा कि किसी भी कुंडली में सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का कौन सा प्लैनेट है, ठीक है। आप प्लैनेट देख लेंगे, उसके बाद देखेंगे कि ये प्लैनेट किस हाउस में है, किस हाउस में है। जिस हाउस में होगा वो हाउस सोर्स ऑफ finance बनेगा। वो हाउस क्या बनेगा? सोर्स ऑफ finance बनेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट मान लीजिए फर्स्ट हाउस में जाकर बैठा है। कहां पर बैठा है? फर्स्ट हाउस में जाकर बैठा है। अब मान लीजिए वो फर्स्ट हाउस में बैठा है तो फर्स्ट हाउस क्या है? सेल्फ।
सर
मतलब सीधी सी बात है, जब तक वो व्यक्ति किसी काम में खुद की एफर्ट नहीं लगाएगा, खुद इन्वॉल्व नहीं होगा, खुद मेहनत नहीं करेगा, तब तक उसको वेल्थ की प्राप्ति नहीं होगी, ठीक है।
नहीं होगी।
किसी कुंडली में आपने देखा सेवेंथ हाउस का cuspal sublord in the star lord one two eleven दे रहा है और मैरिज देख रहे हैं आप, मैरिज के लिए टू सेवन इलेवन चाहिए, टू और इलेवन आ गए, यहां पर आ गया एक नंबर। जब तक ये व्यक्ति शादी खुद नहीं करना चाहेगा, धरती पर इसकी कोई शादी नहीं करा सकता, ठीक है। अप्सरा भी आ जाएगी तो ये रिजेक्ट कर देगा। जब तक इसका मन नहीं करेगा, जब तक ये स्वयं नहीं सोचेगा अब मैं शादी कर लूं, तब तक इसकी शादी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये वन नंबर सेल्फ आ गया। किसी भी इवेंट में जब वन नंबर आ जाता है मतलब आप सेल्फ हो जाते हैं। अब आप डिसीजन मेकर हो जाएँगे, अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी, आपकी डेस्टिनी खराब है उसको आप नेग्लेक्ट कर देंगे, ठीक है। आपका डेस्टिनी अच्छा है, आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। एक नंबर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसी प्रकार से आपने देखा कि सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट फर्स्ट हाउस में जाकर बैठ गया, तो it means जब तक वो व्यक्ति सेल्फ एफर्ट नहीं करेगा उसको finance मिलेगा ही नहीं मिलेगा। ये हमेशा ध्यान रखिए, ठीक है। अब मान लीजिए यही प्लेनेट सेकंड हाउस में चला गया, क्या कहेंगे आप? सेकंड हाउस किस चीज का है भाई बताइए?
फैमिली का फैमिली।
बैंकिंग फैमिली।
फैमिली। मतलब उसको जो वेल्थ है कहीं ना कहीं उसमें फैमिली इंक्लूड रहेगी, ठीक है। मान लीजिए वो बिजनेस कर रहा हो तो हो सकता है वो अपना फैमिली बिजनेस कर रहा हो जहां से उसको वेल्थ आ रही है।
ठीक है, देखिए बहुत माइनर डिफरेंस है। वेल्थ का ये कभी मतलब नहीं है कि जॉब बिजनेस, ठीक है, जॉब और बिजनेस से जो इनकम हो रही वो वेल्थ है आपकी। ठीक है, तो यहाँ हम जॉब की बिजनेस की इसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम वेल्थ की बात कर रहे हैं। मतलब आपके पास जो धन आ रहा है, आपके पास जो पैसा आ रहा है, उसमें किस हाउस की इन्वॉल्वमेंट है, इसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान रखना। अब आपने देखा कि फर्स्ट हाउस, सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड जाके सेकंड हाउस में बैठ गया, तो आप समझ जाइए कि कहीं ना कहीं हमारे वेल्थ में हमारी फैमिली इंक्लूड है, हमारा परिवार, हमारा कुटुंब, हमारे माता पिता इन्वॉल्व रहेंगे। नहीं है तो हम कर सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से हमने देखा है, मान लीजिए थर्ड हाउस में चला जाए, अब यहाँ पर आ गया कस्पल सब लॉर्ड का प्लेनेट। थर्ड हाउस क्या है भाई?
हमारा
यंगर सिबलिंग्स, छोटे भाई बहन के साथ।
हाँ, हमारे सिबलिंग्स है, छोटे भाई बहन है। हाँ, छोटा भाई बहन कहीं ना कहीं हमारी वेल्थ में शामिल होगा। फिर ये थर्ड हाउस बहुत सारे हैं, कमीशन का काम है, इंटरनेट का काम है, ऑनलाइन वर्किंग है, कॉन्ट्रैक्ट का काम है, कमीशनिंग का काम है, ब्रोकिंग का काम है, ब्रोकेज।
ऑनलाइन।
थर्ड हाउस में तो बहुत सारे सिग्निफिकेटर हैं। तो आप जितने भी सिग्निफिकेटर जानते हैं वो सिग्निफिकेटर में से कोई ना कोई सिग्निफिकेटर आपकी वेल्थ से कनेक्ट होगा। इसी प्रकार से मान लीजिए यहाँ पर आ गया कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट, तो आप कह सकते हैं कि आपकी वेल्थ आपको आपकी मदर से मिल सकती है, घर बैठे मिल सकती है, या आप जो काम कर रहे हैं वो आप घर से ऑपरेट कर रहे होंगे।
मदर। मदर से।
ठीक है, तो रेमेडी भी आप दे सकते हैं। मान लीजिए बोले मेरी वेल्थ समझ में नहीं आ रहा, मेरे पास वेल्थ नहीं आ रही, आपने देखा कस्पल सबलॉर्ड फोर्थ हाउस में बैठा है। अब वो मान लीजिए व्यक्ति नौकरी, जॉब कर रहा है या बिजनेस कर रहा है, तो आप उसको ये रेमेडी दे सकते हैं कि आप जो भी बिजनेस कर रहे हैं उसका कहीं ना कहीं से आपके घर से कनेक्शन होना चाहिए, तो वो आपकी वेल्थ बनी रहेगी। क्यों? क्योंकि कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट जहाँ बैठ गया है वो हाउस बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। ठीक है, मतलब कोई बिजनेस कर रहे हैं तो या तो आप घर को ऑफिस बना लीजिए या घर को कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से कनेक्ट कर लीजिए। नहीं है उस बिजनेस को अपनी माता के नाम पे करिए, क्योंकि फोर्थ हाउस क्या है, आपकी माँ है। ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात? ठीक है, फोर्थ हाउस है, होम ट्यूशन दे सकते हैं आप, ढाबा खोल सकते हैं, छोटी मोटी दुकान खोल सकते हैं, रेस्टोरेंट खोल सकते हैं, होटल खोल सकते हैं, जहाँ से आपको वेल्थ की प्राप्ति होगी। That is fourth house. ठीक है, अभी हमने बताया फिफ्थ हाउस। फिफ्थ हाउस क्या है? बच्चों का हाउस है। ठीक है, एंटरटेनमेंट का हाउस है। ठीक है, गेमिंग का हाउस है। तो जो भी वेल्थ होगी इनसे रिलेटेड आप कर सकते हैं। सिक्स्थ हाउस क्या है? जॉब। ठीक है, आपको वेल्थ जो मिलेगी कहाँ से मिलेगी? जॉब से। जॉब का मतलब होता है किसी के अंडर में रह के काम करना और उससे क्या लेना, पेमेंट।
ठीक है, पेमेंट लेना, हर महीने फिक्स एक अमाउंट लेना, तनख्वाह लेना, सैलरी लेना, that is job. तो आपको ये दिमाग में रख लेना है कि मेरे जो वेल्थ का सोर्स है वो सिक्स्थ हाउस से कनेक्ट है, तो मैं यदि कहीं पे सर्विस करूँगा तो मेरी वेल्थ अच्छी रहेगी। ठीक है, मेरी वेल्थ क्या होगी, बहुत अच्छी होगी। आपने कुछ देखा होगा दुनिया में ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत माइंडेड होते हैं, लेकिन वो किसी कंपनी के लिए काम करते हैं, उस कंपनी के वो मैनेजिंग पोस्ट पे होंगे, सीईओ की पोस्ट पे होंगे। उनकी कुंडली कहती है कि तुम दूसरे को सलाह दोगे, उसको उससे फायदा होगा और उससे तुम्हारी वेल्थ बढ़ेगी। लेकिन वही व्यक्ति यदि वो कंपनी खोल के बैठ जाए तो कहो उसकी पूरी वेल्थ डूब जाए या उसका बिजनेस डूब जाए। क्यों? क्योंकि फिक्स है कि आप जब जॉब करेंगे या किसी के अंडर में रह के काम करेंगे, सैलरी लेंगे, तो आपकी वेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। ठीक है, तो उसको हम ये नहीं कह सकते अरे तुम इतने ब्रेन, ब्रेन वाले व्यक्ति हो, माइंडेड व्यक्ति हो, तुम तो ये छोड़ो और ये सेम काम करने लगो। आपने कभी-कभी देखा सेम काम करने वाला व्यक्ति डूब जाता है, लेकिन वो वही काम दूसरे के लिए कर रहा है तो वो बहुत सक्सेस होता है, क्योंकि छह नंबर एक्टिव, उसको सैलरी लेना है कहीं ना कहीं से। ठीक है, तो इनको आप रेमेडी के रूप में भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, आपने सेकेंड हाउस देखा, वेल्थ में देखा, सिक्स्थ हाउस आ रहा है। ठीक है, सर्वेंट से आपको वेल्थ प्राप्त हो सकती है, जॉब से हो सकती है। सिक्स्थ हाउस लोन का है, लोन से प्राप्त हो सकती है। मतलब ऐसा जॉब करिए जिसमें लोन हो, लोन वाला काम हो। ठीक है, अब मान लीजिए कोई महिला है, उसके सेकंड हाउस की स्क्रिप्ट में छह नंबर आ गया, अब बताइए उसको कैसे पैसा प्राप्त होगा। आठ नंबर तो मैंने बता दिए, पति देव तनख्वाह ला के दे देंगे। मान लीजिए कोई महिला है, उसके में सिक्स्थ हाउस आ रहा है, ठीक है, एट्थ हाउस आएगा तो उसको अपने लाइफ पार्टनर मतलब हस्बैंड से पैसा मिल जाएगा, तनख्वाह के रूप में मिल जाएगा, तनख्वाह ला के दे देगा। नहीं देगा तो महीने का खर्च देगा, बोले यार तुम बहुत अच्छी हो, कम खर्च कराती हो, ये लो पांच हजार हर महीने तुम खर्च किया करो, वो भी उसका एट्थ हाउस हो गया। अब मान लीजिए सिक्स्थ हाउस आ गया, ठीक है, कुछ पारे,
तो अपने हस्बैंड के पैसे को खर्च करे, एक्सपेंडिचर इन्वेस्ट करे।
हाँ, नहीं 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 नहीं, यहाँ वेल्थ देखिए क्या होता है, आपने देखा होगा कुछ कुछ मैरिज में डिस्प्यूट आते हैं, तो पति पत्नी अलग रहने लगते हैं, पति उसको एक खर्चा देने लगता है, ठीक है, दोनों सेपरेट हो गए, तो सेपरेशन का हाउस कौन सा है, सिक्स्थ हाउस, Because आपकी पार्टनर का हाउस सेवन नंबर है, तो पार्टनर से अलग होना क्या है, नेगेशन, सिक्स्थ हाउस।
जी। जी। सिक्स।
तो आफ्टर सेपरेशन आपको वेल्थ आने लगेगी, मतलब आप पता चला हर महीने वो आपको पैसे दे रहा है, उस समय आपका वो सिक्स्थ हाउस है, क्योंकि सेपरेशन होने के बाद पैसा मिल रहा है। ठीक है,
ओके।
ठीक है, मान लीजिए कोई महिला आई, बोली मैं अपने पति से तलाक ले रही हूँ, तलाक के बाद मुझे क्या हर महीने पैसे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, उस समय आपको छह नंबर आना चाहिए उसके स्क्रिप्ट में, तभी आफ्टर सेपरेशन उसको अपने हस्बैंड से पैसा मिलेगा।
नहीं तो नहीं मिलेगा। अंडरस्टैंड?
नहीं मिलेगा। ठीक जी।
ठीक है। आफ्टर सेपरेशन, अब आठ नंबर आ रहा है तो आठ नंबर के लिए सेपरेट होना थोड़ी जरूरी है, तब तो आपको पति पत्नी के रूप में एक साथ रहना पड़ेगा, तब आठ नंबर का पैसा आपको मिलेगा। Understand what is the difference between eight number and six number? ठीक है, एट नंबर और क्या, कहाँ थे अपन, सिक्स नंबर पे थे ना, ठीक है।
हाँ।
सिक्स नंबर में बिजनेस का पैसा भी होता है, जिसकी बिजनेस की स्क्रिप्ट में छह नंबर आ रहा है वो सबसे अच्छा बिजनेस कर सकता है। कोई आंसर देगा वाई? भाई छह नंबर क्या है, दूसरों का पैसा है ना। बिजनेस में आपको क्या चाहिए, दूसरों से पैसे चाहिए ना। भाई बिजनेस क्या है, दूसरों का पैसा लेना।
जी।
भाई दुकान खोले तो क्या दूसरा आके पैसा देगा तब ना आपकी दुकान चलेगी। सेम बिजनेस है। बिजनेस में जब तक छह नंबर नहीं आएगा आप एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन नहीं बन सकते, क्योंकि बिजनेस क्या है, दूसरों को पैसे को लेना, उसको इन्वेस्ट करना, पैसे से पैसा बनाना। ठीक है, या यदि आप कोई चीज बना भी रहे हैं तो आप उसको मार्केट में ले जाके बेचेंगे, आपका अपोनेंट जब उसको खरीदेगा तब आपके पास पैसा आएगा, और अपोनेंट का पैसा क्या है, छह नंबर है, क्योंकि जब अपोनेंट एक्सपेंडिचर करेगा मतलब ट्वेल्थ हाउस को एक्टिवेट करेगा तो वो पैसा खर्च करेगा, तो वो क्या है, सिक्स्थ हाउस है। इसीलिए बिजनेस में छह नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यदि बिजनेस की स्क्रिप्ट में छह नंबर आ रहा है मतलब आप एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। ठीक है, तो सिक्स्थ हाउस आ रहा है तो आपको बिजनेस से भी अच्छा पैसा मिल सकता है। ठीक है, अब मान लीजिए किसी ऐसे बिजनेस में आप पार्टनर बन के बैठे हैं जहां आप कुछ नहीं करते, ठीक है, साइलेंट पार्टनर है, लेकिन आपको प्रॉफिट बहुत होता है, ठीक है, तो भी छह नंबर क्या है आपका एक्टिव है ना, क्योंकि आपका बिजनेस पार्टनर भी क्या है, सेवेंथ हाउस है, और उसका ट्वेल्थ हाउस एक्टिवेट हो रखा है, मतलब आपका सिक्स्थ हाउस। तो आपको यदि छह नंबर से पैसा आ रहा है तो कहीं ना कहीं आप बिजनेस, आपका जो पार्टनर है उससे क्या हो रहा है, लाभ। जैसे एक पत्नी को आफ्टर सेपरेशन जो पैसा मिल रहा है वो सेपरेशन मनी सिक्स्थ हाउस के रूप में मिल रही है, मतलब लाइफ पार्टनर से प्रॉफिट हो रहा है। उसी प्रकार से बिजनेस पार्टनर से वो प्रॉफिट कहलाएगा छह नंबर। क्लियर है छह नंबर? ठीक है, सात नंबर आपको पता है बिजनेस, व्यवसाय। ठीक है, और जो रिटेल बिजनेस होता है ना वो भी सेवेंथ हाउस होता है, ध्यान रखिएगा ना, सेवेंथ हाउस। मान लीजिए किसी ने बोला क्या मैं किराने की दुकान खोल लूं या रिटेल हाउस खोल लूं, अब आपने देखी उसकी वेल्थ की स्क्रिप्ट सेकंड हाउस की और उसमें सात नंबर आ रहा है, तो आप उससे कहेंगे आप रिटेल बिजनेस भी कर सकते हैं, व्यवसाय भी कर सकते हैं। व्यवसाय मतलब बिजनेस। ठीक है, अब मान लीजिए कस्पल सबलॉर्ड आके एर्थ हाउस में बैठ गया, पत्नी को तो बता दिया तुम तो घर बैठे रहो पैसा आता रहेगा, बाकी दूसरों को क्या बताएंगे? भाई पति है तो पत्नी को फायदा होगा, पत्नी है तो पति को फायदा होगा, सीधी सी बात है। अब बाकी लोगों को क्या बताएंगे यदि उसकी स्क्रिप्ट में आठ आ गया तो? आठ नंबर के सिग्निफिकेशन क्या होते हैं भाई?
क्या कर ले वो?
लैंड का बिजनेस कर सकता है सर।
है?
एस्ट्रोलॉजी कर सकता है।
हाँ, अकल्ट साइंस में जा सकता है, ठीक है, तंत्र मंत्र भी कर सकता है, उससे भी फायदा होगा उसको।
हाँ।
तंत्र मंत्र जितनी हिडन विद्या होती है सब एर्थ हाउस होती है, ठीक है।
हम्म।
रिसर्च कर सकता है वो, छुपी हुई चीजों को खोजना भी एर्थ हाउस है।
यस।
इंश्योरेंस का काम कर सकता है वो, ठीक है। ध्यान रखना, insurance it doesn't mean investment. Investment ये है ट्वेल्थ, है ना। इंश्योरेंस किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट नहीं होता, ध्यान रखिए। मरने के बाद मिलेगा, वो भी किसको? जो मरने के बाद लकी बचा है, आपका पार्टनर। तो इंश्योरेंस का पैसा क्या होता है? एर्थ हाउस होता है, ध्यान रखिएगा। मान लीजिए आप कोई ऐसी जॉब कर रहे हैं जिसमें आपकी वेल्थ में एर्थ हाउस आ रहा है, मान लीजिए आप बैंकिंग सेक्टर में, वो बोलेगा यार मैं परेशान हूँ, वेल्थ तो आती नहीं, तो आप बोलेगा बैंकिंग सेक्टर में आप इंश्योरेंस वाले सेक्शन को चूज करिए या इंश्योरेंस के सेक्शन में जाइए, तो आपकी वेल्थ में सुधार आ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने उसकी वेल्थ की स्क्रिप्ट देखी और वहाँ पे देखा आठ नंबर है। अब उससे ये नहीं कहेंगे कि पत्नी का जाके इंश्योरेंस कर दो, ठीक है, कर तो देगा बेचारा, लेकिन कितनी करेगा, एक ही है उसके पास, अंडरस्टैंड? तो आप बोलेंगे कि आपको जो जॉब कर रहे हो उसमें आप मान लीजिए फॉर एग्जांपल बैंक के सेक्टर में हो, तो आप इंश्योरेंस वाली ब्रांच को चूज कर लें, क्योंकि बैंक भी इंश्योरेंस करती है, ठीक है। तो ऐसे आप रेमेडी भी दे सकते हैं ना, मेडिसिन होता है, ठीक है, और ये वो वाला पैसा होता है विरासत वाला पैसा, ठीक है, एंसेस्टर प्रॉपर्टी होती ना, वहाँ से भी आपको वेल्थ मिलेगी। पता चला आपके पुरखे मरे और उनने बोला कि यहाँ एक सोने का घड़ा है, उसको निकाल लेना, पता चला आपकी दो पीढ़ियाँ, दो पीढ़ियाँ फुर्सत हो गई, इतना सोना दे के चले गए, आपको एक मुश्त वेल्थ मिल गई, ठीक है, या दो चार करोड़ का बंगला आपके नाम पे कर दिया, वो भी आपके finance का सोर्स बन जाएगा। मान लीजिए नाइन्थ हाउस में बैठा है, तो नाइन्थ हाउस के सिग्निफिकेशन क्या होते हैं भाई?
फादर।
पिता से फादर।
हाँ, पिता से। मान लीजिए आप जो बिजनेस कर रहे हैं वो पिता के नाम से चल रहा है, ठीक है, नहीं चल रहा है तो पिता का नाम दे दीजिए उसको, क्योंकि आपका सेकंड हाउस का कस्पल सब लॉर्ड नाइन्थ हाउस में बैठा है, आपको अपनी वेल्थ में नाइन्थ हाउस को कनेक्ट करना ही पड़ेगा। करेंगे तो बेटर है, नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, ठीक है। नाइन नंबर और क्या होता है, आपके पास जो एजुकेशन होता है उसके बेस पे जो आप वेल्थ कमाते हैं, that is also nine number, ये हमेशा ध्यान रखें, ठीक है। आपके पास जो हायर नॉलेज है, हायर स्टडी है, जैसे आप अपने एस्ट्रोलॉजी के नॉलेज के बेस पे पैसा कमाएँगे तो वो भी नाइन्थ हाउस। किसी को जाकर सलाह देंगे, एडवाइस देंगे, that is also nine number. जब हम अपने नॉलेज को वेल्थ कमाने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो that is ninth house.
ठीक है, धर्म के नाम पे भी पैसा कमा सकते हैं। धर्म क्या है? नाइन्थ हाउस। अब देखा ही आपने धर्म के नाम पे कितना पैसा कमाते हैं लोग। ठीक है, समझ गए?
हाँ सर।
एक सेकंड, एक फोन आ रहा है। हेलो, चलिए, टेंथ हाउस में आ गया तो क्या होगा? टेंथ हाउस क्या है? प्रोफेशन है। टेंथ हाउस क्या है? प्रोफेशन। ठीक है, जब अपन अ, वो पढ़ेंगे ना जॉब, तब मैं आपको बता दूँगा जॉब, प्रोफेशन और बिजनेस तीनों में क्या डिफरेंस है और तीनों को कैसे डिफरेंशिएट करके देखते हैं। अंडरस्टैंड? ठीक है, चलिए,
और सर सरकार से भी कुछ पैसे आ सकते हैं ना इसमें दस।
सरकार से कैसे? सरकार के लिए सन होना चाहिए। मान लीजिए आपका सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड सन बना है और सन जाके टेंथ हाउस में बैठ गया है, तो सन इज गवर्नमेंट, सन इज राजा, किंग, किंग मीन्स गवर्नमेंट।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
ठीक है, आप सोर्स प्लेनेट को भी यूटिलाइज कर सकते हैं, हमेशा ध्यान रखें।
ओके।
जैसे मान लीजिए आपने जो क्वेश्चन किया है, मान लीजिए आपने देखा सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड सन है और सन जाके टेंथ हाउस में बैठा है, तो अब आपको ये दो चीज पता चल गई कि मुझे टेंथ हाउस से पैसा मिलेगा और सन की इन्वॉल्वमेंट होगी।
हम्म, करेक्ट। हम्म।
क्लियर है?
अच्छा। हाँ।
ठीक है, तो अब आप कह सकते हैं कि आप कोई ऐसा प्रोफेशन चूज करिए जिसमें गवर्नमेंट भी इंक्लूड हो।
हाँ क्लियर।
ठीक है, मान लीजिए आप एक कॉन्ट्रैक्टर हैं, तो आप कैसे कॉन्ट्रैक्ट लें?
हम्म। करेक्ट।
गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट लें, आपकी वेल्थ बहुत अच्छी होगी। क्यों? क्योंकि आपने देखा वहाँ सन प्लैनेट भी तो ऐड है, तो आप प्लैनेट को भी यूटिलाइज कर सकते हैं।
करेक्ट।
अंडरस्टैंड?
करेक्ट।
हाउस को भी ऐड कर दिया, प्लैनेट को भी ऐड कर दिया, बेस्ट रेमेडी हो गई।
हम्म।
चलिए इलेवेंथ हाउस, चलिए इलेवेंथ हाउस बताइए भाई, बहुत आता है इलेवन नंबर।
इलेवेंथ हाउस मतलब जो भी काम करना उसमें लीगल मनी या व्हाइट मनी होनी चाहिए, वही होता है इलेवेंथ हाउस। ठीक है, अपनी इच्छा का काम करें जिसमें आपकी इच्छा और डिजायर बहुत ज्यादा हो। इलेवेंथ हाउस क्या है वो? इलेवेंथ हाउस ऐसा काम करें जिसमें सोशल सर्कल हो। सोशल सर्कल जानते हैं ना, इलेवेंथ हाउस होता है। आपके मित्र भी इंक्लूड हो सकते हैं क्योंकि इलेवेंथ हाउस क्या है, फ्रेंडशिप का भी हाउस है। ठीक है, ज्यादा कुछ है नहीं इलेवेंथ हाउस में, लेकिन इलेवेंथ हाउस क्या है, कोई भी बिजनेस ऐसा करें जिसमें केवल लीगल और व्हाइट मनी आती है, क्योंकि legal and white money is eleventh house. ठीक है, आपके बैंक में काला धन और सफेद धन दोनों जमा हो सकता है सेकेंड हाउस, लेकिन यदि इलेवेंथ हाउस आ रहा है मतलब आपको केवल व्हाइट मनी या लीगल मनी का काम करना है। ठीक है, अंडर the table वाला वो काम नहीं चलेगा। ट्वेल्थ हाउस अभी आपको पता है इन्वेस्टमेंट से पैसा कमा सकते हैं आप। ठीक है, विदेश से पैसा कमा सकते हैं। यदि आप नौकरी कर रहे हैं और आपका वेल्थ से ट्वेल्थ हाउस जुड़ा हुआ है तो आप बोलेंगे उस कंपनी में काम करिए जो कंपनी एनआरआई हो, बाहर की हो, एमएनसी हो, मल्टीनेशनल कंपनी। ठीक है, अब आपने सेकंड हाउस की क्या देखी स्क्रिप्ट, उसमें आ रहा है छह नंबर और बारह नंबर। तो छह नंबर क्या है, जॉब है, बारह नंबर क्या है, विदेश है। तो आपकी वेल्थ का जो सोर्स बन रहा है छह नंबर और बारह नंबर बन रहा है। तो आप उसको बोलेंगे आप ऐसी जगह जॉब करिए जहाँ एमएनसी कंपनी, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन विदेश में जाके नौकरी करिए, दोनों एक ही बात है। तीसरा ऑप्शन नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो साउथ इंडिया में जाके काम करें, क्योंकि twelfth number is also different environment. Hospital में जाके नौकरी करिए, twelve number is hospital. Jail की नौकरी कर सकते हैं, ट्वेल्व नंबर is jail. ठीक है, तो आप ट्वेल्व नंबर को ऐसे यूटिलाइज करके बता सकते हैं। अब मान लीजिए आ गया सेवन नंबर और ट्वेल्व नंबर आ गया, तो seven number is business, twelve number is foreign country. आप ऐसा क्या बिजनेस करिए जिसमें कंपनियाँ कहाँ की हो, बाहर देश की हो। ठीक है, मतलब बाहर के देश की कंपनियों के साथ काम करिए। या आप मान लीजिए कोई इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं तो आप ऐसे इंस्ट्रूमेंट बनाइए जो आप कहाँ पे डिलीवर कर सकें, हॉस्पिटल में डिलीवर कर सकें। मान लीजिए आप फूड का बिजनेस करते हैं, ठीक है, तो आप जेल में खाना सप्लाई करने का काम कर सकते हैं। मतलब you have to connect seven with twelve. जैसे ही आप इसको कनेक्ट कर देंगे वो रेमेडी भी हो जाएगी और वही प्रेडिक्शन भी हो जाएगी। यदि वो पहले आया है तो ये काम करना है, बाद में आया है तो वो तो ये बताएगा मैं परेशान हूँ, वेल्थ नहीं आ रही। तो आपने देख ली वेल्थ के सोर्स कहाँ से कनेक्टेड है, वो कनेक्शन को वो यूज नहीं कर रहा है, तो आप उसको एज अ रेमेडी उसको बता सकते हैं।
तो इस प्रकार से हम सेकेंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट की पोजीशन किस हाउस में है उसके अकॉर्डिंग रेमेडी भी दे सकते हैं, प्लस उसको एडवाइस भी कर सकते हैं। ठीक है, रेमेडी देना या एडवाइस करना एक ही बात है। रेमेडी कब दी जाती है? जब तीर कमान से निकल चुका रहता है। ठीक है, एडवाइस कब दी जाती है? बेटा शादी मत कर, शादी करने के बाद जिंदगी खराब हो जाती है। ठीक है, तो ये डायलॉग कब मार सकते हैं? जब उसकी शादी नहीं हुई है। अब वो शादी कर चुका है, अब वो पूछने आएगा कि क्या कर लूं मैं कि सब कुछ अच्छा रहे। तो अब आपको इलेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड देखना है कि मैरिड लाइफ डिस्टर्ब है कि नहीं है। शादी के पहले आपको सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड देखना है, क्योंकि अब बच्चे की शादी हुई नहीं है। आठ और बारह आपको सबलॉर्ड लेवल पे मिल गया। बेटा शादी करेगा लड़ाई झगड़े रोज होंगे, क्योंकि आठ और बारह दोनों आ रहे हैं। ठीक है, तो आठ को यूटिलाइज कर लो, रजिस्टर्ड करा लो मैरिज, शादी के बाद किसी दूसरी जगह चले जाओ, जहां आप रहते हैं उससे डिफरेंट एनवायरनमेंट होना चाहिए, या विदेश चले जाओ, वरना ये शादी टूट जाएगी। ठीक है, तो ऐसे आप उसको एडवाइस भी कर सकते हो। तीर निकल चुका है मतलब शादी हो चुकी, तो उसी को रेमेडी में कन्वर्ट कर दो with the help of utilization of number, number के सिग्निफिकेशन के बेस पे। अंडरस्टैंड? क्लियर हुआ? देखिए थोड़ा थोड़ा मैंने आपको बताया है ना, चीजें बहुत सारी हैं, लेकिन मैंने आपको टेक्निक बताई है कि टेक्निक आना चाहिए, क्योंकि देखिए सारी चीजें ना तो कोई याद कर सकता है ना कोई किसी को बता सकता है, लेकिन आपके पास एक फॉर्मूला होना चाहिए। वो फॉर्मूला यदि आपको पता है तो आप किसी भी चीज को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, किताब में देख सकते हैं। ठीक है, तो मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया कि कैसे कस्पल सबलॉर्ड बैठ रहा है तो सोर्स देखना है, स्टार लॉर्ड क्या नंबर देख रहा है, दे रहा है, उसके अकॉर्डिंग क्या प्रेडिक्शन होगी, कौन से मेजर नंबर है finance में टू सिक्स इलेवन है, गेन के नंबर टू सिक्स इलेवन होते। किसी ने क्वेश्चन किया क्या मुझे बिजनेस से फायदा होगा कि नुकसान, तो question is related with the seventh house cuspal sublord because he is asking about the business. So our major house is seventh house. Then we go for seventh house cuspal sublord. We will check seventh house cuspal sublord is giving two six eleven or not. If giving two six eleven, it means there is a gain from the business. तो आपके दिमाग में सेट होना चाहिए कि गेन का नंबर जो होता है वो टू सिक्स इलेवन है। क्या मैं नौकरी करूंगा तो मुझे फायदा होगा कि नहीं होगा? तो आपको सिक्स्थ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड देखना है, क्योंकि नौकरी और जॉब का सिक्स्थ हाउस का कस्पल, अब वो सिक्स्थ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड भी टू सिक्स इलेवन दे रहा है, that means उसको नौकरी से गेन है। तो गेन क्या होता है? फाइनेंशियल होता है, और नथिंग कुछ ऐसा तो होता नहीं। ठीक है, मेरी वेल्थ कैसी होगी तो आपको पता है सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड देखना है। मैं जो प्रोफेशन कर रहा हूं वो मेरे लिए गेनफुल है कि नहीं है, तो टेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड टू सिक्स इलेवन दे रहा है, it means gain he gain है।
क्लियर है? तो टू सिक्स इलेवन finance के लिए बेस्ट है, प्लस आपके दिमाग में सेट होना चाहिए गेन का नंबर है, हमें ये क्या देता है, गेन देता है, गेन मीन्स फायदा देता है। फाइव एट ट्वेल्व ये प्रॉब्लमेटिक नंबर है finance के सेक्टर में। बिजनेस में पूछा तो भी प्रॉब्लमेटिक हो गया, जॉब में पूछा तो भी प्रॉब्लमेटिक हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से जो विशेष नंबर है उनकी भूमिका हमें पता होना चाहिए, उनके रोल को पता होना चाहिए। यदि आपको की पॉइंट पता है तो सारी चीजें आप ऑटोमेटिकली कर लेंगे, क्योंकि ये नंबर बारह है और यही सारे इवेंट्स में आएँगे, तो हमें इनको डिफरेंशिएट करने आना चाहिए कि इनका क्या रोल है, ठीक है। जब आप पैदा हुए तो आप छोटे बच्चे हैं, ठीक है, बड़े हुए तो दोस्त बन गए, किसी के भाई बन गए, ठीक है, आप तो वही हैं लेकिन आपके रोल बदलते जाते। शादी हो गए पति बन गए, बच्चे हो गए पिता बन गए, बच्चे के बच्चे हो गए दादा बन गए, तो वे, आप वही हैं, आपके रोल बदल रहे हैं। उसी प्रकार से नंबर ट्वेल्व फिक्स है, one to twelve, according to event उसके रोल बदल जाते हैं, ठीक है। छह नंबर जहाँ हमें नौकरी दे रहा है, शादी में सेपरेशन दे रहा है, ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू इवेंट उन नंबरों के सिग्निफिकेशन को समझना आवश्यक है। इसलिए मैं पहले उन मेजर नंबर को समझा देता हूँ ताकि आप जब भी आगे पढ़ें तो वो आपके दिमाग में सेट रहे। क्लियर है ये चीज? ठीक है, चलिए अब एक आगे पढ़ते हैं। शेयर देखिए, सेकंड सीएसएल का प्लैनेट जुपिटर आ जाए या वीनस आ जाए, ठीक है, क्या आ जाए, जुपिटर आ जाए या वीनस आ जाए, ये प्लैनेट की बात कर रहा हूं, किसके, सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट यदि जुपिटर या वीनस आ जाए तो व्यक्ति का फाइनेंशियल स्टेटस जो कहा जाता है वो एक लाइन में गुड कहा जाता है, साथ ही साथ स्टेबल भी कहा जाता है। अच्छा होगा साथ ही साथ स्टेबल भी होगा, स्टेबल मतलब टिकाऊ होगा, ठीक है। अब यदि आपने देखा कि सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट कहाँ चला जाए, ऑड हाउसेस में चला जाए, ऑड हाउस के नंबर में चला जाए, तो भी कहा जाता है कि गुड वेल्थ होगी, ठीक है। ऑड हाउसेस में बैठ जाए मतलब one three five seven eleven, ठीक है, ऑड नंबर्स में बैठ जाए तो भी कहा जाता है कि गुड वेल्थ होगी। अब सेवेंथ हाउस, सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट कहाँ पर हो जाए, टेंथ हाउस में आ जाए। टेंथ हाउस का विशेष रोल है, टेंथ हाउस आ जाए तो आपको वेल्थ के साथ साथ स्टेटस भी मिलेगा।
ध्यान रखिए, एक कबाड़ी करोड़पति होता है लेकिन उसके पास स्टेटस नहीं होता है, उसको कहेंगे कबाड़ी। ठीक है, तो वेल्थ के साथ स्टेटस जुड़ जाएगा, पैसा तो आएगा ही, आपका स्टेटस भी बढ़ जाएगा, क्योंकि टेंथ हाउस क्या है, स्टेटस है, अथॉरिटीशिप है। ठीक है, पैसे के साथ साथ आपकी अथॉरिटीशिप भी बढ़ेगी, आपका स्टेटस भी बढ़ जाएगा। ठीक है, ये कुछ विशेष कंडीशन है जो मैं बता रहा हूँ। अब मान लीजिए सेकेंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट कहाँ पे चला जाए, मूविंग राशि में, चर अचर द्विस्वभाव, मूविंग फिक्स डुअल। ठीक है, मूविंग फिक्स डुअल। ठीक है, ये ध्यान रखना, सेकेंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट को देख रहे हैं हम। अभी हमने जो सोर्स पता किया ना, तो प्लैनेट से ही पता किया कहाँ कहाँ बैठा है। वैसे ही इस प्लैनेट को फिर चेक कर रहे हैं तो उससे हमें कुछ और जानकारियाँ मिल रही हैं। हमने देखा कि यदि वो सेकंड हाउस का, जैसे अभी हमने, हमने सर ने किया था ना क्वेश्चन सरकार से, तो मैंने कहा था प्लैनेट यदि सन आ जाए, उसी प्रकार से सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट हमें जुपिटर या वीनस दिख जाए तो भैया तुम्हारा finance जो होगा, उसका स्टेटस जो होगा वो गुड होगा और स्टेबल होगा। ऑड हाउसेस में मिलता है तो गुड वेल्थ कही जाती है, टेंथ हाउस में मिलता है तो वेल्थ के साथ साथ वो आपको स्टेटस भी प्रदान करेगा। इसी प्रकार से मान लीजिए मूविंग राशि में, फिक्स राशि में, डुअल राशि में पड़ जाए, ठीक है, देखिए मूविंग में लार्ज स्केल में पैसा आएगा, लार्ज स्केल में पैसा आएगा, प्लस फॉर्च्यून भी आपका साथ देगा। ठीक है, फिक्स में आएगा तो फिक्स मतलब समझ गए आप, स्लो एंड स्टडी, स्थिर पैसा रहेगा। डुअल में आ जाएगा तो लिमिटेड, लिमिटेड फॉर्च्यून साथ देगा और लिमिटेड पैसा आएगा। ठीक है, भाग्य आपका बहुत लिमिटेड साथ देगा वेल्थ के मामले में। ठीक है, डुअल में आ गया तो, फिक्स में आ गया तो भाग्य आपका सब इतना कम सपोर्ट करेगा कि आपको धीरे धीरे पैसा प्राप्त होगा, लेकिन वो स्टडी होगा, रुक जाएगा, फिर मिलेगा, रुक जाएगा, फिर मिलेगा। मूविंग में आ गया, मूविंग मतलब रुकेगा नहीं पैसा, पैसा आता जाएगा लार्ज स्केल में, प्लस आपका फॉर्च्यून भी आपके साथ में रहेगा। ये राशियों का इंपैक्ट है। ठीक है, सेकेंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट किस प्रकार की राशि में बैठा है, मूविंग राशि में बैठा है, फिक्स राशि में बैठा है, डुअल राशि में बैठा है, इससे भी हम कई चीजें एग्जामिन कर सकते हैं। ठीक है, तो finance में कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बता दिए। ठीक है, चलिए बताइए किसी को और कुछ पूछना है तो।
सर आप कस्पल लॉर्ड का प्लैनेट बता रहे हैं ना वो वो क्या है वो स्टार लॉर्ड है ना?
नहीं, अभी जितनी चीजें हमने लास्ट अभी सीखी हैं वो कस्पल सबलॉट के प्लैनेट बस को देखना है।
हम कस्पल आ, अच्छा वो हाउस का आ, ये तीन है ना एक साइन लॉर्ड होता है स्टार लॉर्ड होता है सब लॉर्ड होता है उसमें कौन सा प्लैनेट को कंसिडर करना पड़ेगा?
नहीं नहीं, देखो आप समझे नहीं, एक सेकंड। देखिए मान लीजिए ये चार्ट खुला है फॉर एग्जांपल के लिए,
हम्म।
उसने अपने वेल्थ के बारे में पूछा तो हमको सीधे सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉट का प्लैनेट देखा हमने।
हम्म।
तो कस्पल सबलॉट कौन है यहाँ पर? मून।
हाँ अच्छा अच्छा सब लॉर्ड अच्छा ठीक ठीक।
ठीक है, कस्पल सबलॉट मून देखा।
हाँ,
अब हमने पहले देखा कि मून कहाँ पर प्लेस्ड है, तो देखिए मून कहाँ पर बैठा है, स्कॉर्पियो में बैठा है।
अच्छा
ये हाउस कौन सा है?
वृश्चिक, हाँ, ये तो आठ eight thousand nine thousand
ninth house, ninth है, ninth.
Ninth house.
हाँ नाइन थाउजेंड
देखो अ, राशि देखते हैं पहले, तो आपको कौन सी राशि में बैठा है? स्कॉर्पियो में। स्कॉर्पियो Moving fix है, डुअल है?
Dual. Dual.
हाँ जी, देखो मूविंग फिक्स डुअल कैसे निकालते हैं?
Eight.
Moving fix Dual.
Moving fixed dual. One two three four five six seven eight nine.
one two three one two six one two three nine two one no
Madam गिनती देखो कितनी अच्छी है।
सेकंड
तो स्कॉर्पियो राशि क्या है? फिक्स।
Fix.
six
तो उसका फाइनेंशियल स्टेटस कैसा होगा? स्लो होगा, स्टडी होगा, मतलब उसके पास पैसा क्या होगा? धीरे धीरे आएगा। फॉर्चुना उसका उतना साथ नहीं देगा।
हम्म
ठीक है, तो अभी आपको प्लैनेट देखना है।
okay
अब सोर्स ऑफ इनकम पता करना है, तो किस हाउस में बैठा है उसका?
nine thousand
nine.
Ninth में।
ठीक है, तो ये नॉलेज से पैसा कमा सकता है। नाइन्थ हाउस मैंने आपको बताया ना, आपके पास जो नॉलेज है, एजुकेशन है, उससे आप पैसा अर्न कर सकते हैं।
हम्म हम्म
धर्म से पैसा कमा सकता
हम्म
है, फादर, फादर की इन्वॉल्वमेंट से पैसा कमा सकता है। ठीक है, मतलब नाइन्थ हाउस को ये यूटिलाइज करेगा तो उसके पास वेल्थ आएगी, क्योंकि इसका नाइन सेकंड हाउस के कस्पल सबलॉट का प्लैनेट जो कि सोर्स है वो कहां पर बैठा है?
करेक्ट
नाइन्थ हाउस में। अब देखो प्लेनेट को कैसे यूज करते हैं। यहाँ पर प्लेनेट मून है, moon is food, moon is travelling, understand.
हम्म।
मान लीजिए पिताजी इसकी कोई होटल चलाते थे फॉर एग्जाम्पल, या कोई रेस्टोरेंट चलाते थे, ठीक है, तो वहाँ फूड का ही काम होगा। Moon is food, ninth house is father, तो उसने फादर के होटल या रेस्टोरेंट के बिजनेस को ही आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। तो उसने देखिए मून को यूटिलाइज कर लिया, कैसे यूज कर लिया, मून is food, food का बिजनेस उसके पिताजी कर रहे थे। सेकंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड नाइन्थ हाउस में बैठा था जो कि फादर का हाउस है, तो ये उसका नाइन्थ हाउस भी यूटिलाइज हो गया, प्लस कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट भी यूटिलाइज हो गया। अब वो उसके पास वेल्थ अच्छी आई, यदि वो यूज नहीं करेगा तो दिक्कत आएगी। ठीक है, समझ में आया कैसे यूज करते हैं या कैसे आपको बताना है।
हाँ, हम्म।
ठीक है, मतलब आप प्लैनेट को भी यूज करेंगे, प्लैनेट को अब मान लीजिए travelling, travelling is also moon. अब उसके पिताजी का ट्रेवलिंग का बिजनेस है, नहीं है, अब वो बिजनेस करना चाह रहा है लेकिन वेल्थ अच्छी आनी चाहिए, तो आप बोलेंगे ट्रेवलिंग का बिजनेस करिए। क्यों करिए? क्योंकि मून आपका सेकेंड हाउस का कस्पल सबलॉर्ड बना, लेकिन उस ट्रेवलिंग एजेंसी का फीता पिताजी के नाम से कटवाइएगा और उसका नाम भी पिताजी के नाम पे रखिएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपकी मजबूरी है, आपको नाइन्थ हाउस को भी इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि कस्पल सबलॉर्ड जाकर बैठा नाइन्थ हाउस में। ठीक है, या आप उस टूर एंड ट्रेवल का बिजनेस करेंगे जो केवल धार्मिक यात्राएँ कराता हूँ। क्यों धार्मिक यात्राएँ? धर्म कर्म is ninth house. ठीक है, मतलब भैया तुम गोवा और उधर की सैर ना कराओ, कहाँ की सैर कराओ? काशी की, हिमालय की। अपनी ट्रेवलिंग एजेंसी में ये काम करो, आपको बहुत फायदा होगा। तो आपने प्लैनेट को भी यूटिलाइज कर लिया, हाउस को भी यूटिलाइज कर लिया, अब उसकी वेल्थ खराब नहीं हो पाएगी। ठीक है, तो ये आपकी एडवाइस भी हो गई, रेमेडी भी हो गई, प्रेडिक्शन भी हो गई। ठीक है, वो तो उसकी गलती है ना, दूसरा काम कर रहा, आपने तो सही बताया। मेरी प्रेडिक्शन कहती है कि आपको ट्रेवलिंग का बिजनेस करना चाहिए था, और वो ट्रैवलिंग भी किस सेक्टर की होनी चाहिए? रिलीजियस सेक्टर की होनी चाहिए। तुम क्या करते हो सर? ट्रैवलिंग तो करता हूँ लेकिन मैं गोवा और लंदन भेजता हूँ। अब ट्वेल्थ हाउस वहाँ जुड़ा ही नहीं है। ठीक है, तो इसीलिए आपको बिजनेस में लॉस हो रहा है। वो खुद ही बोलेगा बिजनेस में लॉस हो रहा है। तो आपने उसकी स्क्रिप्ट में देख ली, स्क्रिप्ट तो इन चीजों को सपोर्ट कर रही है। तो यही आपकी प्रेडिक्शन भी, यही आपकी रेमेडी भी। ठीक है, तो ये समझ में आया कैसे कनेक्ट करना है, कैसे जोड़ना है, कैसे हमको उसको स्क्रिप्ट में इंक्लूड करना है या बताना है। ठीक है, चलिए, और किसी का कोई क्वेश्चन?
ठीक है, two six eleven five eight twelve, cuspal sublord का प्लैनेट, कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट की पोजीशन। अब आपसे वो रिजल्ट पूछता है कि मुझे वेल्थ अच्छी मिलेगी खराब मिलेगी। सेकेंड हाउस के कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट का स्टार लॉर्ड देखना है, क्या वो टू सिक्स इलेवन दे रहा है कि फाइव एट ट्वेल्व दे रहा है। जब वो रिजल्ट की बात करेगा तो स्टार लॉर्ड पे जाना है, जब वो सोर्स की बात करेगा तो कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट तक ही रहना है। जैसे इसी कुंडली में अभी तो हमने उसका सोर्स बताया था, अब वो पूछेगा मेरी वेल्थ कैसी है, तब आपको मून पे नहीं रुकना है। आपने देखा कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड मून है, अब देखिए मून का स्टार लॉर्ड कौन है, मून का स्टार लॉर्ड कौन है, सैटर्न। अब देखना है कि सैटर्न क्या नंबर दे रहा है, तो सैटर्न देखिए eight twelve two nine eleven दे रहा है। तो शुरू के दो नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं, मैंने आपको बताया था, याद है ओ टू थ्योरी। ठीक है, अब बताइए इसको क्या बोलेंगे, इसका पैसा फंसेगा कि अच्छा रहेगा इस व्यक्ति का, बताइए भाई। स्टार लॉर्ड दे रहा है आठ और बारह, और अभी मैंने आपको बताया था फाइव एट ट्वेल्व क्या है, डेंजर है, तो इसकी वेल्थ क्या है, डेंजर में है कि नहीं है?
हाँ।
ठीक है, और कब तक डेंजर में रहेगी, जब तक ये एट ट्वेल्व मून इनको यूटिलाइज ना करें। सॉरी, ये जो मून है ना नाइन्थ हाउस में नहीं है, एट्थ हाउस में है ना।
एट हाउस में सर।
नाइन्थ हाउस जो है फोर्टीन डिग्री से शुरू हो रहा है और मून जो है वो नाइन डिग्री पर है, इसकी डिग्री कम है, मतलब ये पहले हाउस में, मतलब एट्थ हाउस में। ठीक है, तो इस व्यक्ति को आठ नंबर ट्वेल्व नंबर यूटिलाइज करना पड़ेगा, नहीं तो इसकी वेल्थ गई पानी में। ठीक है, आठ और बारह आपको मालूम बहुत खतरनाक होते हैं। अब देखिए कस्पल सब लॉर्ड मून है, मून का स्टार लॉर्ड क्या है, सैटर्न, सैटर्न का सब लॉर्ड क्या है, वीनस। अब वीनस के नंबर भी देख लीजिए, ये देखो एट सेवन फाइव सपोर्ट मिल गया एट,
हम्म,
स्टार लॉर्ड भी एट दे रहा, सब लॉर्ड भी दे रहा एट। यदि आपने एट को यूटिलाइज नहीं किया तो पैसा दो सौ परसेंट फंस जाएगा, वेल्थ आपकी दूसरे के पास चली जाएगी टू हंड्रेड एंड वन परसेंट। क्योंकि स्टार लॉर्ड को यदि सब लॉर्ड का सपोर्ट मिल जाता है तो उस पर सील लग जाती है प्रॉमिस की। ठीक है, स्टार लॉर्ड को यदि सब लॉर्ड वीक कर दे नेगेशन के माध्यम से तो वो उसके इंपैक्ट को कम कर देता, हमेशा ध्यान रखें। ठीक है, अब यहाँ देखिए एट एंड ट्वेल्व तो आ रहे थे स्टार लॉर्ड लेवल पे, लेकिन एट को सपोर्ट मिल गया है सब लॉर्ड लेवल पे, ये देखिए मिल गया ना।
हाँ।
It means यदि इस व्यक्ति ने एट को यूटिलाइज नहीं किया तो गया, इसका पूरा पैसा चला जाएगा, क्योंकि एट नंबर यहाँ डेंजरस है ना, दूसरे के, दूसरे का पैसा है ये, मतलब सामने वाले के पास चला जाएगा। आठ नंबर क्या है, सामने वाले को प्रॉफिट, तो इसको सौ परसेंट अपने लाइफ पार्टनर के नाम पे ही बिजनेस करना पड़ेगा, नहीं तो ये तो गया, सौ परसेंट चला जाएगा ये व्यक्ति। ठीक है, या एट्थ हाउस से रिलेटेड बिजनेस करेगा।
ठीक है, माइनिंग सेक्टर में काम कर सकता है ये, टैक्सेशन सेक्टर में काम कर सकता है, इंश्योरेंस के सेक्टर में काम कर सकता है ये, अकल्ट साइंस में, तंत्र मंत्र की विद्या में काम कर सकता है, या ऐसा काम करे जिसमें इसके एंसेस्टर प्रॉपर्टी लगी हुई हो। आठ नंबर से कनेक्शन नहीं बनाएगा, चंद्रमा मून से कनेक्शन नहीं बनाएगा, तो इसके वेल्थ को कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि सबलॉट का सपोर्ट मिलना मतलब स्टैम्प लग जाना कि गए काम से आप। ठीक है, समझ में आया इसको देखते कैसे हैं, स्क्रिप्ट में कैसे देखते हैं, कुंडली में कैसे देखते हैं। ठीक है, चलिए और बताइए किसी का कोई क्वेश्चन? ठीक है, चलिए क्वेश्चन नहीं तो क्लोज करते हैं क्लास। ठीक है,
तो अरे सर एक क्वेश्चन है सर, ये सिग्निफिकेटर का कोई लिस्ट है क्या?
चलिए। हाँ। हम्म।
मतलब जैसे टू सेवन इलेवन मैरिज के लिए देखता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ वो मिल जाएगा आपको, चिंता नहीं करिए। आखिरी में, बीच में नहीं देता हूँ मैं, बीच में दूँगा तो पढ़ पढ़ के आपका दिमाग वो होने लगेगा, जम्बल्ड अप। ठीक है, जब क्लास ओवर होगी ना तब लेना आप।
नहीं नहीं, मैं पूछ रहे हूँ इसलिए। ठीक है सर।
नहीं नहीं, है है है, अच्छा याद दिलाया आपने, वो लिस्ट है मेरे पास।
यस।
ठीक है, जब क्लास ओवर होती है तब मैं देता हूँ, नहीं तो अभी आप बहुत सारी चीजें पढ़ के कंफ्यूज हो जाएँगे।
हाँ।
ठीक है, नंबर तो वही है वन टू ट्वेल्व।
यस सर।
ठीक है,
यस।
चलिए और कुछ?
सर एस्ट्रोलॉजी का नंबर क्या था वो एक बार फिर से बता सकते हैं सर? एस्ट्रोलॉजी का मतलब एस्ट्रोलॉजी से अगर
हम्म, क्या आपको आपके ज्ञान से पैसा कमाना है तो नाइन्थ हाउस।
सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन।
जैसे मान लीजिए आप मैथ्स बहुत अच्छी है आपकी, नौकरी नहीं लगी, मैथ्स के ट्यूशन टीचर बन जाइए, कोचिंग पढ़ाने लगिए, आपको बहुत पैसा मिलेगा, क्योंकि नॉलेज से गेन कर रहे हैं, क्योंकि आपकी वेल्थ में नाइन नंबर आ रहा है। ठीक है, एडवोकेट हैं आप, आपके पास नॉलेज है, उस नॉलेज के बेस से भी आप पैसा कमा सकते हैं। ठीक है, नॉलेज से पैसा कमाना, एडवाइजरी दे के पैसा कमाना फाइव नंबर नाइन नंबर होता है। इसीलिए एस्ट्रोलॉजी में फोर नाइन इलेवन बहुत इंपॉर्टेंट नंबर होते हैं। ठीक है, एस्ट्रोलॉजर के लिए नौ नंबर भी बहुत अच्छा नंबर माना गया। क्यों? क्योंकि सलाह से पैसा कमाना, अपने ज्ञान से पैसा कमाना। ठीक है, तो एस्ट्रोलॉजी के लिए नाइन नंबर भी अच्छा माना जाता है।
फोर नाइन इलेवन ना सर? क्या क्या फोर नाइन इलेवन ना सर?
हम्म। हाँ हाँ, फोर नाइन इलेवन।
किसका देखना पड़ेगा सर इसका?
आप उसमें नाइन्थ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड देख सकते हैं।
फोर नाइन इलेवन।
नाइन्थ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड, हाँ।
ठीक। ठीक है sir. Thank you sir.
अच्छा, ठीक है, क्लास ओवर करते हैं। चलिए, हाँ अब नेक्स्ट वीक, हाँ नेक्स्ट वीक होगी क्लास।
नेक्स्ट वीक है सर नेक्स्ट क्लास?
ठीक है।
हाँ।
ठीक है, okay, thank you, good night, जय Shri Ram.
Okay thank you sir.
Thank you sir.